हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो Royal Institute Udaipur के कुछ कृषि पर्यवेक्षक के महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो अपने हर रोज़ करते हैं। तो आज अपनी पांचवी क्लास है, तो जिन बच्चों ने पीछे क्लास नहीं देखी तो वो चैनल पे विजिट करके ज़रूर देख लें। और अपने इस चैनल पर कृषि पर्यवेक्षक के लिए लाइव टेस्ट और लाइव क्लासें स्टार्ट हो चुकी है, जो कि एक्सपर्ट के द्वारा आपको पढ़ाया जा रहा है जिसके अंदर, और वो क्लास आपको हर सुबह अर्ली मॉर्निंग में नौ बजकर तीस मिनट पे आपको मिलेगी। लाइव क्लास चलेगी तो आप वो क्लास ज़रूर ज्वाइन करें। आज अपनी ये क्लास हो चुकी है, उसके बारे में अगर आपने वो क्लास नहीं देखी तो चैनल पे विजिट करके ज़रूर देख लें। अगर नोटिफिकेशन की समस्या आती है किसी भी दोस्त को तो वो चैनल का नाम डाल के चैनल पे विजिट ज़रूर कर लें। तो अपने बढ़ते हैं अपने क्वेश्चनों पर। तो आज का अपना एक सौ छत्तीसवां क्वेश्चन, स्टोमेटा के खुलने तथा बंद होने में अंतर्ग्रस्त पोषक तत्व है, तो पोटेशियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस, पर्ण अनुप्रयोग के लिए यूरिया का बायोट्रेट अंश होना चाहिए, तो 0.5 प्रतिशत से कम होना चाहिए। इनमें से कौन सा तत्व कोशिका भित्ता भित्ति की रचना के लिए आवश्यक है? तो सेल वॉल होती है उसको बनाने के लिए कैल्शियम जो पोषक तत्व है वो सबसे इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस, निम्न में से किस राज्य में वायु द्वारा मृदा क्षरण सबसे कम होता है? तो हिमाचल प्रदेश है, उसमें वायु के द्वारा क्षरण नहीं होता क्योंकि उधर जो मौसम है वो नमी युक्त है, तो इसलिए वहाँ से वायु के द्वारा क्षरण है जो नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 140, निम्न में से किस जैव उर्वरक को दलहनी फसलों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए उपयोग कर सकते हैं? तो राइजोबियम है अपने, उसको उपयोग कर सकते हैं। कच्ची अस्थि चूर्ण में अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो जो कच्ची अस्थि चूर्ण होती है उसके अंदर फॉस्फोरस होता है, वो अधिक मात्रा में पाया जाता है। आइसोप्रोट्रान है एक, ये वीडीसाइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस फसल को दूसरी फसलों की अपेक्षा कम पानी की आवश्यकता होती है? जो चना होता है उसको अन्य फसलों से कम पानी की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवालीस, सामान्यतः फुहारा सिंचाई पद्धति में उपयोग आने वाली पाइप की लंबाई होती है छः मीटर, याद रखें छः मीटर होती है, जिससे जो प्रेशर होता है वो बना रहे, उसमें बैलेंस रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पार्शल फ्लूम द्वारा मापी जाती है, तो सिंचाई की जो सिंचाई जल की मात्रा होती है वो पार्शल फ्लूम के द्वारा मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोने गेहूँ की फसल में टू फोर डी का उपयोग कब करते हैं? तो बुआई के 35 दिन के बाद करते हैं अपने, जिससे जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार है वो नष्ट हो जाएं। और टू फोर डी है ये एक हार्मोन के रूप में भी उपयोग किया जाता है, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, पेंडेल बग किस फसल का नाशक कीट है? तो पेंडेल बग है ये सरसों का नाशक कीट है, पेस्ट है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस, जई की फसल को राजस्थान की किस ऋतु में उगाया जाता है? तो रबी मौसम के अंदर उगाया जाता है। सौ किलोग्राम सरसों में कितना तेल प्राप्त कर सकते हैं? तो तैंतीस परसेंट, यानी कि तैंतीस किलो। अगर परसेंट में बात करें तो आप तैंतीस परसेंट लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरजीसी आठ सौ अट्ठासी किसकी उन्नत किस्म है? तो चना की है। और आरजीसी नाम से ग्वार की भी किस्में आती है, तो आप इनमें डिफरेंस देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन, अम्लीय मृदाओं में क्या डाला जाता है? तो अम्लीय मृदाओं के अंदर चूना डाला जाता है और क्षारीय मृदा होती है उसके अंदर जिप्सम डाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकतम सिंचाई क्षमता देने वाली सिंचाई पद्धति कौन सी है? तो ड्रिप मेथड है जो अधिक अपने को जो हाईएस्ट इरिगेशन कैपेसिटी यानी कि क्षमता अपने को प्रदान करती है या एफिशिएंसी देती है अपने को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन, पौधों द्वारा नाइट्रोजन किस रूप में ग्रहण किया जाता है? तो नाइट्रेट के रूप में ग्रहण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूं में सिंचाई की सबसे क्रिटिकल स्टेज कौन सी है? तो सी आर आई स्टेज होती है, इसको क्राउन रूट इनिशिएशन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पचपन, ग्राउंड हाउस पद्धति से फसल उत्पादन को होने वाला लाभ है ऑफ सीजन फसल लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन, बीटी कपास का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल कौन से प्रदेश के अंदर है या कौन से राज्य के अंदर है? तो महाराष्ट्र है, उसके अंदर बीटी कपास है, उसका एरिया ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धान के खेतों में कौन सी गैस ज़्यादा निकलती है? तो सी एच फोर यानी कि मैथेन जो गैस होती है वो ज़्यादा निकलती है। गेहूं के खेत में फ्लेरिस माइनर की रोकथाम के लिए कौन सा खरपतवारनाशी काम में लेते हैं? तो आइसोप्रूट्रान होता है जो फ्लेरिस माइनर के रोकथाम के लिए उपयोग में लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ, दलहनी फसलें किसका अच्छा स्रोत है? जो प्रोटीन होती है उसका अच्छा स्रोत होती है। अगर अपने लैंड के लिए बात करें तो नाइट्रोजन का अच्छा सोर्स होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ साठ, दलहनी फसलें क्रॉपिंग सिस्टम में उपयुक्त बैठती है, कम अवधि की फसलें हैं। क्योंकि क्रॉपिंग सिस्टम के अंदर क्यों बैठती है? क्योंकि ये कम अवधि की फसलें, इसलिए क्रॉपिंग सिस्टम उसके अंदर ये सूटेबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, करनाल बंट नामक रोग किस फसल से संबंधित है? करनाल बंट होता है वो गेहूं से संबंधित होता है और ये एक इंटरनल सीड बोर्न डिजीज है।
एक सौ बासठ, निम्न में से कौन सा पोषक तत्व पौधों के लिए आवश्यक नहीं है? तो ऑर्गन होता है, ये आवश्यक नहीं है। मैग्नीशियम, गंधक और तांबा है, ये आवश्यक पोषक तत्व है। निम्न में से कौन सी किस्म गेहूँ की नहीं है? तो राज नाम से और लोक नाम से ये गेहूँ की आती है और सी जी एन जी छः सौ तिरसठ है, ये गेहूँ की नहीं है। तो आप ये बताएँगे किसकी किस्म है, आपका ये होमवर्क है और इसके आगे आप होमवर्क जरूर लिखें, फिर आप इसका आंसर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंसठ, पेडी यानी कि रेटूनिंग निम्न में से किस फसल में की जाती है? तो आपको मैंने कल बताया था रेटूनिंग होती है जो गन्ने के अंदर की जाती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंसठ, खरपतवार नियंत्रण के लिए टू फोर डी सुरक्षित रूप से कौन सी फसल में उपयोग किया जाता है? तो गेहूँ के अंदर सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है और सबसे अच्छा खरपतवारनाशी है two four D. Next question, question number एक सौ सड़सठ, सौ kilo super single super phosphate में कितना फॉस्फोरस होता है? तो सोलह किलो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज, राजस्थान में रबी के दौरान फसलों के सबसे ज़्यादा क्षेत्र की सिंचाई निम्न द्वारा की जाती है? तो कुओं और नलकूप के द्वारा की जाती है। रबी मौसम के अंदर याद रखें, राजस्थान के अंदर कुओं और नलकूपों के द्वारा की जाती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़सठ, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में ज्वार फसल की जगह कौन सी फसल ने ले ली है? तो ज्वार की जगह सोयाबीन ने ले ली है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनहत्तर, सोयाबीन की अधिक उपज देने वाली कौन सी किस्म राजस्थान में सबसे बड़े क्षेत्र पर उगाई जाती है? तो मोनेटो है ना जो, ये सबसे बड़े क्षेत्र के अंदर उगाई जाती है। सोयाबीन की एक अच्छी वेराइटी है ये। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तर, खरीफ में अधिकतम उपज प्राप्त करने के लिए बीज जलसिक्त करने वाली वर्षा होने के बाद डाला जाता है, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ इकहत्तर, गन्ने की फसल के लिए नाइट्रोजन की प्रति हेक्टेयर औसत आवश्यकता होती है 125 से 150 किलो होती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बहत्तर, एक बार डाली गई जैव खाद फसल के उत्पादन में कितनी अवधि के लिए प्रभावी रहती है? तो दो से तीन वर्ष तक प्रभावी रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिहत्तर, किसी मौसम में फसलों का औसत उत्पादन मुख्यतः किस कारण से कम होता है? तो कम वर्षा और जो आसमान वितरण होता है ना, उसके कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौहत्तर, ब्रीडर द्वारा बढ़ोतरी उत्पादन उत्पादित तथा सप्लाई किए गए बीजों को कहा जाता है तो मूल धारा बीज कहा जाता है, उनको याद रखें और आप इसको नोट भी कर लें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और जो भी कॉन्सेप्ट आते हैं तो वो आपको साथ साथ में समझाता जाऊंगा, तो उसके बारे में आप वरीड होने की कोई बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पिचहत्तर, फसलों में उर्वरक के पोषण की अधिकतम दक्षता प्राप्त करने के लिए इसे डाला जाना चाहिए। तो किसको डालना चाहिए? बीज तथा उर्वरक को मिलाकर सीड ड्रिल के द्वारा डालना चाहिए, जिससे ना पोषक तत्व की लेने की जो एफिशिएंसी है वो ज़्यादा बढ़ती है।
क्वेश्चन नंबर एक सौ छिहत्तर, निम्न में से अमेरिकन कपास का वैज्ञानिक नाम है तो गोसिपियम बारबेडेंस है ये। अमेरिकन कपास होता है उसका नाम है, याद रखें। और आरोबोरियम हर हर्बेशियम है, ये इंडियन जो है उनका नाम है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तर, अट्राजीन शाकनाशी कौन सी फसल में खरपतवार नियंत्रण के लिए सही है? तो मक्का की फसल के अंदर सही है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अठहत्तर, मृदा में घुलनशील लवणों की मात्रा क्रांतिक अवस्था में ज़्यादा होती है तो फसल बढ़वार पर प्रतिकूल असर पड़ता है, यह मृदा कहलाती है। तो लवणीय मृदा होती है वो कहलाती है, क्योंकि क्रांतिक अवस्था के अंदर लवणों की मात्रा है ना वो मृदा के अंदर ज़्यादा हो जाती है और फसल बढ़वार पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और ऐसी मृदा को अपने लवणीय मृदा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्यासी, कौन सी फसल को उगाने में जल भराव की आवश्यकता होती है? तो धान है, उसके लिए जल भराव की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अस्सी, निम्न में से कौन सी फसल कम ताप से सबसे अधिक प्रभावित होती है? तो सरसों होती है वो कम ताप से सबसे अधिक प्रभावित होती है। एक बात मैं आपको और बता दूं कि अपने चैनल पर आज एग्रीकल्चर के जो वर्क शैली होती है, यानी कि वो कार्य कर किस प्रकार का कार्यशैली होती है उसकी, तो उस पर वीडियो बना के पोस्ट कर दी गई है, तो आप वीडियो ज़रूर देख लें। और एक बात और है, आप क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा अटेंड करें और उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यासी, राज्य में सिंचाई का सबसे प्रचलित साधन है तो कुएं है ना जो सबसे प्रचलित साधन है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयासी, आवश्यक पोषक तत्व लौह को कौन से वर्ग में वर्गीकृत किया गया है? तो सूक्ष्म पोषक तत्व याद रखें। कौन सा पोषक तत्व पौधे की वानस्पतिक वृद्धि के लिए सहायक है? तो नाइट्रोजन सहायक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरासी, सोयाबीन की बीज में प्रोटीन की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? तो छत्तीस से चालीस प्रतिशत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में राजस्थान की कौन सी तिलहन फसल का क्षेत्रफल और उत्पादन में प्रथम स्थान है? तो सरसों है, उसका उत्पादन भी अच्छा होता है और क्षेत्रफल भी अच्छा होता है। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। अगर आपको किसी को पर्सनली मैसेज करना है तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। और क्लास आप ज़रूर अटेंड करें। हर रोज़ सुबह आपको साढ़े नौ बजे क्लास मिलेगी लाइव, नौ बज के तीस मिनट पे अर्ली मॉर्निंग हर रोज़। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्यार दिखाएं, सपोर्ट करें।